हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं इस अल्ट्रा मॉडर्न विला के बारे में। फ्रेंड्स, हम आपसे डिस्कस करेंगे। ये हमारे पास आज का डिज़ाइन है जो कि बहुत ही लेटेस्ट जो Luxury विला होते हैं वो हमारा आज का डिज़ाइन रहने वाला है। इस वीडियो में हम आपको इस डिज़ाइन का मैप के बारे में आपसे डिस्कस करने वाले हैं। ये हमारे पास का डिज़ाइन रहेगा, साथ में हमारे पास का ये फ्रंट एलिवेशन रहेगा। ये हमारे पास का फ्रंट एलिवेशन है, ये हमारा इसका कॉर्नर का व्यू है। 60 फीट बाई 60 फीट में बना बहुत ही शानदार विला है और इसके अंदर जो हमारी फैसिलिटीज़ हैं वो सभी हमारी Luxury जो फैसिलिटीज होती हैं उन्हीं को सबको हमने इसके अंदर रखा हुआ है। तो ये हमारा जो डिज़ाइन है ये हमारा प्रीमियम डिज़ाइन है। I think आपने भी इस तरह का जो डिज़ाइन है वो आज से पहले नहीं देखा होगा। इसके अंदर जो फैसिलिटीज़ हैं वही मैं आपको आज डिस्कस करूँगा, आपको इसके बारे में पूरा कंप्लीट आपको बताने वाला हूँ। और फ्रेंड, इस तरह का जो डिज़ाइन होता है इनको बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो के लिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को भी तुरंत अभी आप सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसी के मैप के बारे में मैं आपसे कंप्लीट आपसे डिस्कस करूँगा। ये हमारे पास का डिज़ाइन है, आप इसको देख सकते हैं। ये हमारे पास के फ्रंट का व्यू है और ये हमारे पास के साइड का मीन्स के कॉर्नर का हमारे पास व्यू रहने वाला है। ये फ्रेंड्स हमारे पास का नक्शा रहेगा जो कि हमारे पास के ग्राउंड फ्लोर का, फर्स्ट फ्लोर का और सेकंड फ्लोर का, तीनों ही फ्लोर का ये हमारे पास नक्शा है। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको इसके तीनों फ्लोर के नक्शे के बारे में पूरा कंप्लीट मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले बात करेंगे हम अपने इसके ग्राउंड फ्लोर के बारे में। ये हमारे पास अपना ग्राउंड फ्लोर का नक्शा है जो कि 60 फीट बाई 60 फीट में बना ये पूरा प्लॉट है और इसके अंदर ये हमारे पास का ये डिजाइन रहेगा। नॉर्थ फेसिंग के अकॉर्डिंग ये फ्रेंड्स हमारा डिजाइन है, वास्तु के अकॉर्डिंग हमने इसको तैयार किया हुआ है। तो इसमें आप देखेंगे कि हमारे पास यहाँ पर ये फ्रंट में हमारा ये रोड रहेगा और यहाँ से ही घर के अंदर जाने के लिए यहाँ से हमारा ये मेन गेट रहेगा और मेन गेट से जैसे ही इसमें एंटर करेंगे तो हमें यहाँ पर एक बड़े साइज की ये हमारी पार्किंग मिलेगी। यहाँ पर हमारे पास एक पार्किंग होगी जिसमें हम यहाँ पे 2 से 3 गाड़ी यहाँ पे बहुत आसानी से हम यहाँ पे पार्क करा सकते हैं। ये हमारे पास अपना पार्किंग एरिया है जो कि हमारे पास ये डबल हाइट पार्किंग एरिया रहेगा, जैसा कि आप अपने व्यू में इसमें देख सकते हैं। ये हमारे पास अपना मेन गेट है और मेन गेट से जैसे ही इसमें एंटर कर रहे हैं तो हमें यहाँ पर ये डबल हाइट पार्किंग एरिया मिलेगा। ये हमारा डबल हाइट पार्किंग एरिया है। तो वापस चलते हैं हम अपने मैप की तरफ। तो ये हमारे पास अपना पार्किंग एरिया रहेगा। यहाँ पर हमारे पास एक स्मॉल साइज का स्विमिंग पूल रहेगा जो कि 8 फीट बाई 15 फीट का ये हमारे पास अपना स्विमिंग पूल का हमारे डिजाइन रहेगा। फ्रंट में एक बड़े साइज का लॉन एरिया है जो कि 25 फीट बाई 10 फीट का ये फ्रंट हमारे पास अपना एक लॉन एरिया रहेगा जिसमें हम अपना कोई भी प्लांट वगैरह लाना चाहें तो हम यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से इसको डेकोरेट करके यहाँ पे अपना प्लांट वगैरह लगा सकते हैं।
ये फ्रेंड्स हमारे पास जो इसका कंस्ट्रक्शन एरिया है, इसके लेफ्ट साइड में हमने फाइव फीट का स्पेस रखा हुआ है। इसका जो फोर फीट वाइड का जो स्पेस है वो इसके बैक साइड में रखा हुआ है और फाइव फीट का स्पेस ही हमने इसके राइट साइड में हमने इसके रखा हुआ है। तो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से हम ना हमारा ये इसका कवर्ड एरिया है। और आप इसमें देखेंगे कि हमारे पास जो एंट्रेंस है वो हमारे पास यहाँ से रहेगा। ये हमारे पास जो पार्किंग है, पार्किंग से ही हमने घर के अंदर जाने के लिए यहाँ पर ये मेन डोर दिया हुआ है और इसी मेन डोर से हम अपने घर के अंदर एंटर करेंगे। इस मेन डोर से फ्रेंड्स जैसे ही इसमें एंटर करेंगे तो हमें यहाँ पर मिलने वाला है ये वेटिंग एरिया। यहाँ पर हमारे पास ये वेटिंग एरिया रहेगा 12 feet six inch by thirteen feet का ये हमारे पास अपना एक वेटिंग एरिया रहेगा। और यहाँ पर हमारे पास एक छोटा लैंडस्केप का डिजाइन रहेगा जो कि three feet by thirteen feet nine inch का ये हमारे पास अपना लैंडस्केप का हमारा डिजाइन रहेगा। यहाँ पर फ्रेंड्स हमारे पास एक गजीबो का डिजाइन रहेगा जो कि हमारे पास स्विमिंग पूल के जस्ट पास में ही हमारे पास एक गजीबो रहेगा। और यहाँ पर हमारे पास एक डेक का डिजाइन रहेगा seventeen feet by twenty six feet six inch का ये हमारे पास अपना डेक एरिया रहेगा, जिसमें हमारे पास यहाँ पर ये सिटिंग रहेगी जो कि हमारे पास एक नॉर्मल टाइप की हमारी सिटिंग हमारी रहने वाली है। इस सिटिंग से भी आप देखेंगे कि घर के अंदर के जाने के लिए हमने यहाँ पर एंट्रेंस जो हमारा एंटरटेनमेंट जो हमारा रूम है इसके अंदर जाने के लिए हमने यहाँ पर स्लाइडिंग डोर रखा हुआ है। तो ये हमारे पास अपना स्लाइडिंग डोर होगा जिसके थ्रू हम अपने एंटरटेनमेंट रूम में जाना चाहें तो इस रूम में जा सकते हैं, या फिर एंटरटेनमेंट रूम से हम अपने इस जो हमारा डेक एरिया है इसमें आना चाहें तो हम इसमें भी आ सकते हैं। तो ये हमारे पास अपना यहाँ पे अपना एंटरटेनमेंट रूम रहेगा और ये हमारे पास अपना स्लाइडिंग या फिर हमारा फोल्डिंग डोर हमारा रहने वाला है। और ये फ्रेंड्स हमारे पास पूरा 19 फीट 4 इंच बाई 18 फीट का ये हमारे पास अपना एक एंटरटेनमेंट रूम रहेगा, जिसमें हम अपना किसी भी टाइप का एंटरटेनमेंट जो भी हम करना चाहें वो कर सकते हैं। अभी हमने यहाँ पर स्नूकर टेबल डाल के इसको हमने शो कराया हुआ है। ये फ्रेंड्स हमारे पास वेटिंग रूम है जो कि मैंने आपको बता दिया। यहाँ पर हमारे पास एक होम थिएटर रहेगा जो कि हमने ग्राउंड फ्लोर में रखा हुआ है, टेन फीट बाई एटीन फीट का ये हमारे पास अपना होम थिएटर रहेगा। और यहाँ पर हमारे पास एक छोटा पेंट्री रूम रहने वाला है जो कि six feet by five feet three inch का ये हमारे पास अपना पेंट्री रूम रहेगा। और यहाँ पर हमारे पास रहने वाला है टॉयलेट का डिजाइन जो कि five feet by seven feet का ये फ्रेंड्स हमारे पास अपना टॉयलेट का हमारा डिजाइन रहेगा जो कि हमारा कॉमन टॉयलेट है अपने ग्राउंड फ्लोर पे। ये हमारे पास अपना स्टेयर्स का डिजाइन रहेगा जो कि eight feet three inch by nine feet eight feet three inch by thirteen feet का ये हमारे पास अपना स्टेयर्स रहेगा। और यहाँ पर हमारे पास ये सेवन फीट बाई एट फीट की हमारे पास एक लॉबी का हमारा डिजाइन रहेगा जो कि हमारी स्टेयर्स केस लॉबी हमारी यहाँ पर रहेगी। तो ये हमारे पास अपने ग्राउंड फ्लोर का मैप है जिसमें आपको जो चीज़ें हैं वो आपको क्लियर होगी होंगी। इसमें हमारे पास मैं आपको ओवरऑल आपको फिर से क्लियर करा देता हूँ। सिक्सटी फीट बाई सिक्सटी फीट का ये हमारे पास अपना पूरा प्लॉट है, जिसके फ्रंट साइड में आप देखेंगे काफ़ी बड़े साइज़ का हमारा स्पेस है। ये हमारे पास अपना लॉन एरिया है। लेफ्ट साइड में हमारे पास फाइव फीट का स्पेस छोड़ा हुआ है, बैक साइड में फोर फीट का छोड़ा हुआ है। और इसका जो राइट साइड है इसमें इधर साइड भी हमने फाइव फीट का ही इसमें हमने स्पेस छोड़ा हुआ है। एंट्रेंस में आप देखेंगे कि हमारे पास यहाँ से मेन डोर है, मेन डोर से हमारा एंट्रेंस है, वेटिंग हॉल में रहेगा। और यहाँ पर हमारा होम थिएटर का डिजाइन है, साथ में हमारा एक छोटा सा पेंट्री है, एक कॉमन टॉयलेट है, स्टेयर्स का डिजाइन है और हमारे पास बड़े साइज का एक एंटरटेनमेंट रूम है। और यहाँ पर हमारे पास स्विमिंग पूल का भी डिजाइन रहेगा, साथ में हमारा गजीबो का डिजाइन रहेगा। और ये हमारे पास अपना एक सिटिंग एरिया रहेगा या फिर उसे डेक भी बोल सकते हैं, ये हमारा एक डेक एरिया रहेगा। तो ये हमारे पास अपने ग्राउंड फ्लोर का हमारा ये प्लान है। अब चलते हैं हम अपने फर्स्ट फ्लोर की तरफ।
ये फ्रेंड्स हमारे पास अपने फर्स्ट फ्लोर प्लान है, फर्स्ट फ्लोर का मैप है। तो इसमें आप देखेंगे कि हमारे पास ये स्टेयर्स रहेंगी। स्टेयर्स के थ्रू अपने जैसे ही अपने फर्स्ट फ्लोर पे आएंगे तो ये हमारे पास अपना एक छोटा सा स्टेयर केस लॉबी रहेगा और यहाँ से आप देखेंगे कि हमें यहाँ पर मिलने वाला है एक बड़े साइज का ओपन किचन का डिजाइन। ये हमारे पास अपना ओपन किचन, साथ में हमारा डाइनिंग एरिया भी रहेगा। 19 फीट 4 इंच बाई 12 फीट 3 इंच का ये हमारे पास अपना किचन प्लस हमारा डाइनिंग एरिया हमारा रहने वाला है। किचन के साथ में हमारे पास एक स्टोर रूम रहेगा, 5 फीट बाई 5 फीट 9 इंच का हमारा स्टोर रूम है। साथ में हमारा एक वॉश एरिया रहेगा 4 feet 9 inch by 5 feet 9 inch का ये हमारे पास अपना एक वॉश एरिया हमारा रहने वाला है। यहाँ पर हमारे पास एक पूजा रूम रहेगा फ्रेंड, जो कि 5 फीट बाई 5 फीट का हमारा पूजा रूम है। और ये हमारे पास रहने वाला है एक बड़े साइज का लिविंग रूम का डिजाइन, जो कि 17 फीट बाई 20 फीट 9 इंच का ये हमारे पास अपना एक लिविंग रूम हमारा रहने वाला है, जिसके तीन साइड में हमें विंडोज़ मिलेंगे। इसके राइट साइड में, इसके फ्रंट साइड में और इसके लेफ्ट साइड में, तीन साइड में हमें यहाँ पर एक बड़े साइज़ की विंडोज़ मिलने वाली हैं। तो यहाँ पर हमारे पास एक बड़े साइज़ का ये हमारा लिविंग रूम है। इसमें हमारा अपना कोई भी जो कि अपना गेस्ट होता है, यदि अपना गेस्ट वगैरह आता है, जो स्टे करने वाले जो गेस्ट होते हैं, जैसे कि आपके पर्सनल गेस्ट हो गए या नाइट स्टे करने वाले गेस्ट होते हैं, उनके लिए हम यहाँ पे बैठा सकते हैं। या फिर हमें अपने पर्पज़ से यूज करना है, मीन्स कि फैमिली लॉन्च के पर्पज़ से यूज करना है, तो वो भी हम यहाँ पे इसको कर सकते हैं। फर्स्ट फ्लोर में फ्रेंड्स हमें एक बेडरूम का डिजाइन मिलेगा। ये हमारे पास अपना एक बेडरूम होगा 14 फीट बाई 18 फीट का ये हमारा बेडरूम है, जो कि एक बड़े साइज का बेडरूम है। बेडरूम में आप देखेंगे कि हमारे पास यहाँ पर बेड का डिजाइन रहेगा। स्लाइडिंग डोर के साथ हमारा एक सेट आउट हमने एरिया रखा हुआ है 17 feet by 13 feet 4 inch का ये हमारे पास अपना एक सेट आउट एरिया है। और ये हमारे पास अपने फर्स्ट फ्लोर पे यहाँ पर एक कॉमन टॉयलेट का डिजाइन है, जो कि 5 feet by 12 feet 7 inch का ये हमारे पास अपना कॉमन टॉयलेट का हमारा डिजाइन रहने वाला है, जो कि हमारे पास ये फर्स्ट फ्लोर में बेडरूम के साथ हमारे पास यहाँ पर ये कॉमन टॉयलेट का हमारा डिजाइन रहेगा। तो ये कुछ इस तरीके से ये फ्रेंड्स हमारे पास अपने फर्स्ट फ्लोर का मैप है। फर्स्ट फ्लोर को भी मैं एक बार आपको थ्री डी में आपको क्लियर करा देता हूँ। ये फ्रेंड्स हमारे पास जो थ्री डी डिजाइन है, इसमें आप देखेंगे कि हमारे पास ये लिविंग एरिया है। ये हमारे पास अपना लिविंग एरिया का डिजाइन है, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। यहाँ पर हमारे पास ये वॉश एरिया है और ये हमारे पास अपना किचन का डिजाइन है। ये आप देखेंगे ये हमारे पास अपना बरामदा है, जो मैंने आपको अभी बताया था सेट आउट वाला एरिया, जो कि बेडरूम के साथ हमारा अटैच है। इसको फ्रंट व्यू में आप देखें कुछ इस तरीके से ये हमारा बेडरूम है और बेडरूम के साथ हमारे पास ये सेट आउट एरिया है, जो कि मैंने आपको अभी मैप में जस्ट मैंने आपको बताया था। जैसे कि आप देखेंगे ये हमारा बेडरूम है, बेडरूम के साथ हमारा ये सेट आउट एरिया रहेगा, जो कि हमारे बेडरूम के साथ अटैच है, जो कि हमारा बेडरूम के साथ हमने फ्रंट व्यू में भी इसको कनेक्ट होते हुए दिखाया है। तो ये हमारे पास अपना बेडरूम के साथ हमारा कनेक्ट हमारा सेट आउट एरिया है और ये हमारे पास अपना लिविंग एरिया है, जो कि अब बॉक्सिंग टाइप से जो हमारा डिजाइन है इसमें आप अच्छे से देख पा रहे होंगे। अब फ्रेंड्स अब हम चलते हैं अपने सेकंड फ्लोर की तरफ। ये हमारे पास अपना सेकंड फ्लोर का डिजाइन है। तो इसमें आप देखेंगे अपने हम जब अपने सेकंड फ्लोर पे आएंगे तो हम स्टेयर्स के थ्रू जैसे अपने सेकंड फ्लोर पे आएंगे तो हमें यहाँ पर एक बेडरूम मिलेगा। ये हमारे पास अपना एक बड़े साइज का ही बेडरूम होगा, 14 फीट बाई 18 फीट का ये हमारा Luxury बेडरूम है। बेडरूम के साथ हमारा ड्रेस रूम रहेगा, साथ में हमारा टॉयलेट रहेगा, जो कि 5 feet by 12 feet 7 inch का ये हमारे पास अपना ड्रेस रूम, साथ में हमारा टॉयलेट है। इस वाले बेडरूम के लिए भी हमारे पास यहाँ पर सेट आउट एरिया होगा, जो कि ये भी हमारे पास एक बड़े साइज का ही हमारा सेट आउट एरिया है।
और ये जो हमारा जो फ्रेंड्स हमारा बेडरूम है, इस बेडरूम के साथ में ही हमारे पास यहाँ पर भी एक बेडरूम मिलेगा। ये हमारा बेडरूम होगा जो कि ये भी fourteen feet by eighteen feet का ही हमारा बेडरूम है। और इस बेडरूम के साथ हमारा एक अटैच टॉयलेट है जो कि five feet by twelve feet seven inch का ये हमारा ड्रेस रूम साथ में हमारा टॉयलेट रहेगा। फ्रंट में फ्रेंड्स हमें यहाँ पर एक बेडरूम मिलेगा जो कि हमारे पास ये भी fourteen feet by sixteen feet का ये हमारा बेडरूम होगा। और इस बेडरूम के साथ ही हमारा एक अटैच टॉयलेट रहने वाला है जो कि five feet by eleven feet का ये हमारे पास अपना एक टॉयलेट साथ में हमारा ड्रेस रूम रहेगा। तो फर्स्ट फ्लोर में हमें यहाँ पर ये थ्री बेडरूम मिलेंगे और तीनों ही बेडरूम के साथ हमारा ड्रेस रूम और साथ में हमारा टॉयलेट भी रहने वाला है। तो कुछ इस तरीके से ये हमारे पास अपना सेकंड फ्लोर हमारा रहने वाला है। और ये हमारे पास अपना फर्स्ट फ्लोर था जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। और ये हमारे पास अपने ग्राउंड फ्लोर का हमारे पास ये मैप है। तो ये हमारे पास तीनों फ्लोर के मैप रहेंगे जो कि आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। काफ़ी शानदार प्लान है, लेटेस्ट डिज़ाइन है। आई थिंक आपने इस तरह का जो प्लान है, आई थिंक आपने शायद ही ये इस तरह का जो प्लानिंग है वो आपने देखी होगी। और ये हमारे पास अपना डिज़ाइन है जो कि बहुत ही शानदार डिज़ाइन है, बहुत ही अच्छे लुक के साथ हमने इसको रेडी किया हुआ है। तो यही फ्रेंड्स हमारे आज का डिज़ाइन है। डिज़ाइन आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। तो फ्रेंड्स फिलहाल की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लान के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।